नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम। मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने कर्क राशि वालों का मई माह का मासिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले जान लेते हैं इस माह में आने वाले कुछ विशेष व्रत और त्योहारों के बारे में। चार मई को विरुथनी एकादशी का व्रत किया जाएगा। दस मई को भगवान परशुराम जयंती और आखा तीज का यानी अक्षय तृतीया का पर्व हम बड़ी ही धूमधाम से मनाएंगे। आखा तीज का दिन अबूझ मुहूर्त के रूप में जाना जाता है, यानी इस दिन कोई भी शुभ या मांगलिक कार्य के लिए हमें मुहूर्त देखने की आवश्यकता नहीं होती। बारह मई को मदर्स डे आ रहा है, वहीं उन्नीस मई को मोहिनी एकादशी का पर्व व्रत किया जाएगा। इक्कीस मई को नरसिंह जयंती मनाई जाएगी और तेईस मई को बुद्ध पूर्णिमा आ रही है। तो ये हैं कुछ विशेष व्रत और त्योहार जो कि इस माह में आने वाले हैं। अब आ जाते हैं ग्रहों की स्थिति पर कि इस माह में ग्रहों की स्थिति किस प्रकार से फेरबदल कर रही है। सबसे पहले बात करते हैं सूर्य की, जो कि वर्तमान में अपनी उच्च की राशि मेष में विराजमान है और चौदह मई को वे अपनी सम राशि वृषभ में प्रवेश करेंगे। बुध ग्रह की बात करें तो वर्तमान में अपनी नीच की राशि मीन में वक्री होकर विराजमान है और दस मई को वे अपनी मित्र राशि मेष में प्रवेश करेंगे। इकतीस मई को पुनः वृषभ राशि जो कि उनकी सम राशि है उसमें प्रवेश कर जाएंगे। मंगल ग्रह की बात करें तो वे इस पूरे माह अपनी अतिमित्र राशि मीन में विराजमान रहेंगे। गुरु ग्रह वर्तमान में अपनी अतिमित्र राशि मेष में विराजमान है और एक मई को राशि परिवर्तन कर अपनी सम राशि वृषभ में प्रवेश करेंगे। शुक्र ग्रह वर्तमान में अपनी मित्र राशि मेष में विराजमान रहेंगे और उन्नीस मई को वे अपनी खुद की राशि वृषभ में स्वग्रही होकर विराजमान हो जाएंगे। शनि ग्रह इस पूरे माह अपनी मूल त्रिकोण की राशि कुंभ में स्वग्रही होकर विराजमान रहेंगे। राहु और केतु अपनी सम राशियां मीन और कन्या में इस माह विराजमान रहने वाले हैं। तो ये है इस माह की ग्रह गोचर की स्थिति। अब बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं कि ये ग्रहों की स्थितियां क्या इफेक्ट आपके इस माह पर डालेगी। यानी शुरू करते हैं कर्क राशि वालों का मई माह का मासिक राशिफल। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो मैं आपको राशिफल दे रही हूँ ये चंद्र गणनाओं पर आधारित है और आप इसे अपनी राशि और लग्न दोनों के हिसाब से देख सकते हैं, यानी ये दोनों हिसाब से समान रूप से प्रभावशाली है। सबसे पहले आपके राशि स्वामी की बात करते हैं जो कि ये चंद्रमा, इसीलिए ये माह आपके लिए रहेगा थोड़ा सा भावुकता से भरा हुआ।
इस समय कोई भी कार्य आप करें तो थोड़ा सा दो जनों से पूछकर, बड़ों से पूछ, जानकारी लेकर, उनका मार्गदर्शन प्राप्त करके फिर ही आप किसी भी कार्य को पूर्ण करने का प्रयास करें। यात्राएं करते समय सावधानी रखें, किसी भी काम में जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। इस समय भावुकता से कोई भी कार्य करने की अपेक्षा थोड़ा सा प्रैक्टिकल होकर सोचेंगे तो आप अपने जीवन में सफलताओं को दुगना पाएंगे। इस समय रिश्तों में अच्छा तालमेल रहेगा, ददियाल वालों से संबंध और अधिक प्रगाढ़ होते हुए दिखाई देंगे, यानी ओवरऑल आपकी पर्सनैलिटी बहुत ही दमदार रहेगी। अब आते हैं आपके द्वितीय भाव पर। द्वितीय भाव के स्वामी हैं सूर्य, जो कि आधे माह यानी 14 मई तक तो रहेंगे उच्च के और आज बैठेंगे आपके कर्म भाव में, और उसके बाद 14 मई के बाद सूर्य आ जाएंगे आपके लाभ भाव में, वहां गुरु के साथ सूर्य की युति होगी। दोनों ही परिस्थितियों में सूर्य के परिणाम बहुत ही अच्छे आपको देखने को मिलेंगे। पहले तो सूर्य उच्च के हैं, कर्म भाव में बैठे हैं, गवर्नमेंट जॉब से जुड़े हुए लोगों को बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। अधिकारी आपके काम से प्रसन्नचित नजर आएंगे, आपको कुछ नई अपॉर्चुनिटीज मिलती हुई दिखाई देगी। काम द्रुत गति से संपन्न होता हुआ भी दिखाई देगा। उसके बाद सूर्य आ जाएंगे आपके लाभ भाव में और गुरु के साथ जाकर बैठेंगे तो प्रमोशन और इंक्रीमेंट के योग बनेंगे, कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। इस समय आपके कार्यों को सराहा जाएगा, कई लोग आपको आइडियल मानेंगे, आपका प्रभाव क्षेत्र बढ़ेगा। तो सूर्य के रिजल्ट दोनों हिसाब से महीने में बहुत अच्छे मिलने वाले हैं, दोनों स्थानों के हिसाब से, जब सूर्य कर्म में बैठे तब भी और जब लाभ में बैठेंगे तब भी। अब आते हैं आपके पराक्रम भाव पर। अब आपके पराक्रम भाव के स्वामी और खर्च भाव के स्वामी हैं बुध, जो कि महीने की 10 तारीख को आ जाएंगे अपनी मित्र राशि मेष में, यानी आकर बैठेंगे आपके कर्म भाव में। यहाँ पर कर्म भाव में बुध का बैठना आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। इस समय आपके काम काज में वृद्धि होगी, शत्रु समाप्त हो जाएंगे, राजनीति के क्षेत्र में आपको बड़ी सफलता मिलेगी, भाई बहनों का साथ और सहयोग मिलेगा। आप जो भी काम अपने हाथ में लेंगे उसे दृढ़ता से पूर्ण कर आप आगे बढ़ेंगे, यानी बुध के परिणाम आपको बहुत ही अच्छे पराक्रम भाव के हिसाब से मिलेंगे। खर्च भाव की अगर बात करूं तो खर्च भाव के स्वामी बुध अपने से 11वें बैठेंगे और यहाँ पर बुध का अपने से 11वां जाकर बैठना आपके लाभ की स्थितियों में निरंतर वृद्धि करेगा। विदेशों से बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। कुछ योजनाएं आप विदेशों में इम्प्लीमेंट करते हुए दिखाई देंगे। अपने व्यापार को विदेशों तक फैलाने का प्रयास करेंगे। आपके काम फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। आपकी बुद्धिबल और चातुर्य के चर्चे चारों तरफ होंगे। इस समय सहकर्मी आपके कामों में आपकी सहायता करेंगे और अधिकारियों से संबंध और अधिक प्रगाढ़ होंगे। तो बुध के रिजल्ट आपको खर्च भाव और आपको पराक्रम भाव दोनों के हिसाब से बहुत ही अच्छे मिलने वाले हैं।
अब आते हैं सीधा आपके सुख स्थान पर। सुख स्थान के स्वामी हैं शुक्र और शुक्र आपके लाभ भाव के भी स्वामी हैं। शुक्र जाकर बैठ रहे हैं आपके कर्म भाव में। शुक्र का कर्म भाव में बैठना 19 मई तक आपको बहुत अच्छे रिजल्ट दिलवाएगा, क्योंकि शुक्र सप्तम दृष्टि से अपने ही घर को यानी सुख स्थान को देखेंगे और यहाँ पर सुखों में वृद्धि होगी। भूमि, भवन, वाहन जैसे लग्जीरियस आइटम्स की खरीदारी आप इस माह कर सकते हैं। इस समय आपके माँ के साथ आपके संबंध और अधिक प्रगाढ़ होंगे। सामाजिक कार्यक्रमों में आपकी भागीदारी बढ़ेगी, आपका टैलेंट सराहा जाएगा, दुनिया में आपका नाम होगा। वहीं शुक्र जब 19 मई के बाद आपके लाभ भाव में आ जाएंगे तब वे स्वग्रही हो जाएंगे और स्वग्रही शुक्र के रिजल्ट और भी अच्छे और बेहतरीन आपको प्राप्त होंगे। इस समय आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, परंतु इस समय आपको आलस्य को त्यागना होगा। थोड़ा सा आपका मन मनमौजी टाइप हो जाएगा, यानी आप अपनी इच्छाओं को पूर्ण करने का प्रयास करेंगे और कर्तव्यों को अवॉइड करने का प्रयास करेंगे। ऐसा आपको नहीं करना है। पहले अपने कर्तव्य का पालन करें, उसके बाद अपनी इच्छाओं को सम्मान दें, तो शुक्र के रिजल्ट आपको बहुत ही बेहतरीन मिलेंगे। अब शुक्र चूंकि लाभेश हैं, अपने से बारहवें बैठेंगे 19 मई तक और यहाँ पर शुक्र का बैठना थोड़ा सा लाभ की स्थितियों को फ्लक्चुएट कर सकता है। इधर आपको अपने लाभ का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा और निवेश करते समय सावधानी रखनी होगी। 19 मई के बाद का समय आपके लिए उत्तम लाभ की परिस्थितियां लेकर आएगा। खासकर वो व्यापारी जो कि टेक्सटाइल के कामों से जुड़े हुए हैं, टेक्सटाइल मार्केट से जुड़े हुए हैं, उनके लिए ये समय बहुत अच्छा होगा। मैन्युफैक्चरर्स के लिए ये समय शानदार रहने वाला है। वहीं कपड़े, फैशन, क्लॉथिंग के लिए भी आपके कार्यों में आपको सफलता प्राप्त होगी। आर्ट एंड क्राफ्ट में भी आप अच्छा करेंगे। शुक्र से रिलेटेड हर कार्य से जुड़े हुए लोगों को ये माह बहुत ही अच्छा लाभ दिलवाएगा। अब आते हैं आपके पंचम भाव पर। पंचम भाव के स्वामी हैं मंगल, जो कि आपके कर्म भाव के भी स्वामी हैं, यानी मंगल आपकी कुंडली में योग कारक ग्रह और त्रिकोण में जाकर बैठे हैं। मंगल का त्रिकोण में जाकर बैठना बहुत ही शानदार स्थितियां आपके लिए लेकर आएगा। वहीं इस समय टेक्निकल फील्ड से जुड़े हुए लोगों को करियर में बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिलता हुआ दिखाई देगा। मनवांछित लक्ष्य की प्राप्ति करेंगे। वहीं अधिकारी भी आपके कार्यों से प्रसन्नचित नजर आएंगे। पुलिस, सेना, नेवी से जुड़े हुए लोगों को मनचाही ट्रांसफर, इंक्रीमेंट और प्रमोशन के योग बनेंगे। वहीं सिक्योरिटी सर्विस या फिर कंस्ट्रक्शन लाइन से जुड़े हुए लोगों को उत्तम लाभ अपने कार्यों में देखने को मिलेगा। अधिकारियों के साथ अच्छी बटेगी। खिलाड़ियों के लिए ये समय खेल कूद के माध्यम से अपनी एक अलग पहचान बनाने का रहेगा। वहीं ये समय आपके लिए उन्नति के नए रास्ते खोलेगा। तो मंगल के रिजल्ट, योग कारक मंगल के रिजल्ट आपको बहुत अच्छे मिलेंगे।
अब आते हैं आपके रोग भाव पर। आपके रोग भाव और भाग्य स्थान के स्वामी हैं गुरु, जो कि एक मई को राशि परिवर्तन कर आपके लाभ भाव में आ जाएंगे। गुरु का अपने से षष्ठम जाकर बैठना आपके लिए इतना अच्छा नहीं रहेगा, परंतु लाभ भाव में हर ग्रह अच्छे रिजल्ट देता है, उस लिहाज से गुरु के रिजल्ट आपको अच्छे मिलेंगे। पर थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। शिक्षण व्यवसाय से जुड़े हुए लोगों को सावधानी के साथ आगे बढ़ना होगा। ननियाल पक्ष से आपको आर्थिक लाभ प्राप्त होगा। वहीं गुरु हैं भाग्येश और भाग्येश का अपने से तृतीय जाकर बैठना आपके भाग्य को बढ़ाएगा। वहीं अचानक आपको धन लाभ की स्थितियां देखने को मिलेगी। आपके काम चल निकलेंगे। यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। वायु या जल यात्रा के योग बनेंगे। मित्रों का साथ और सहयोग मिलेगा और नौकरी पेशा लोगों को नौकरी में अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती हुई दिखाई देगी। तो गुरु के रिजल्ट आपको भाग्येश और आपको रोग भाव के स्वामी के हिसाब से बहुत ही अच्छे देखने को मिलेंगे। अब आ जाते हैं आपके सप्तम और अष्टम भाव पर। आपके सप्तम और अष्टम भाव के स्वामी हैं शनि और अष्टम भाव में स्वग्रही हो रहे हैं। यहाँ पर यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। इंपॉर्टेंट मीटिंग आपकी सक्सेसफुल रहेगी। गुप्त शत्रु समाप्त हो जाएंगे। कार्यों में बड़ी सफलता मिलेगी। जीवन साथी के नाम से किए गए कार्यों में भी उत्तम लाभ प्राप्त करेंगे और लाइफ पार्टनर का पूरा साथ और सहयोग मिलेगा। तो शनि के रिजल्ट आपको जिस तरह से मिलता है उसी तरह से कंटिन्यूअसली अच्छे मिलते चले जाएंगे। तो ये है कर्क राशि वालों का मई माह का मासिक राशिफल। अब आ जाते हैं कुछ विशेष उपायों पर। तो शनिवार के दिन कांसे के पात्र में सवा सौ ग्राम सरसों के तेल में स्वतः का चेहरा देखें, यानी खुद का चेहरा देखें और उसमें कुछ दक्षिणा रखकर शनि मंदिर में दान कर दें। अक्षय तृतीया के दिन चने की दाल और धार्मिक किताबें आपको दान करनी चाहिए। रोजाना केसर का तिलक लगाएं। बृहस्पतिवार और अपने जन्म नक्षत्र वाले दिन पीपल के वृक्ष का अर्पण करें। ऐसा करने से कर्क राशि वालों का भाग्योदय होगा। मून स्टोन रत्न चांदी की कनिष्का अंगुली में सोमवार के दिन ओम सोम सोमाय नमः मंत्र का उच्चारण करते हुए धारण करें। तो ये है कुछ विशेष उपाय जो कि आपको इस माह करना है। अब ये तो हुए इस माह के उपाय, पर यदि आप अपनी जन्म पत्रिका के माध्यम से अपनी कुंडली का एनालिसिस करवा कर कुछ विशेष उपायों के द्वारा अपने भविष्य को संवारना चाहते हैं तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या फिर व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, कालसर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें: 8955658362।